ना समझी का आलम कुछ यूँ था कि हसी जिन्दगी की खूबसूरती को भी ना समझ पाया कुछ ऐसा ही कहता है उन सब का दिल जो कैंसर से पीडित है कि मुचले उनमेरे उत अजे इलाख यह थी चूबसूरती नें थीजिनेर होागा है उनको कि अखियो यहा है उनकोक मज़ होज़ गया मैं यूट पट्तर काम करें हमारी यहां कि आशने यहां ते उन मैं तंबाखों का दाइरा सिर्फ बड़ों तक ही सीमित नहीं है बल्कि अब कम उम्र के बच्चों को भी ये अपने अंदर समेट रहा है बच्चपन में लगी इस बुरी आदत का नुकसान भविश्य में भुगतना ही पड़ता है और जब तक ये बात हमें समझ आती है बहुत देर हो चुगी होती है बच्चपन में फ्रेंड के साथ आदत लग गई थी अभी मेरे को एक्चिल मालूम नहीं था कि मेरे को इतने कम उमर में ऐसा प्रॉब्लम हो जाएगा मैंने इस बारे से सोचा ही ने कभी तंबाख को चपाने से होने वाला कैंसर बहुत चोटे उमर भी हो सकते दुम्रपान आपकी जिन्दगी के दस साल कम करतेता है इन सबसे जो कैंसर होता है कितना भयानक होता है और उससे कितनी बरबादी होती है उसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं भारत में लगभग 27 करोड़ 50 लाख लोग तंबाखु का सेवन करते हैं 15 वर्ष से ज्यादा उम्र में 35 प्रतिशत युवा किसी न किसी रूप में तंबाखु का सेवन करते हैं धूम्रपान से निकलने वाला धूआ धूम्रपान ना करने वालों पर भी शारिरिक, मानसिक और आर्थिक रूप से असर करता है तंबाखु की वज़े से बच्चे हो या जवान कई तरह की बिमारियों का शिकार हो सकते हैं जिनमें अकस्मात मृत्यू, निमोनिया, आस्थमा, वृदय तथा फेपडों की बिमारी शामिल है प्रतिवर्ष तंबाखु की वज़े से दस लाख से भी ज्यादा लोगों की मौत होती है प्रतिदस में से एक मौत का कारण धूबरबान होता है जिन्दगी खुपसूर्ती के साथ जीने के लिए है ना कि बरभाद करने के लिए तंबाखु से दूर रहकर अपना और आने वाली पीडियों का भविश्य सुरक्षित रखे देश को तंबाखु मुक्त बनाए झाल